ये वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है और हर एक पर्सन के लिए ये इम्पोर्टेंट है, तो सभी लोग देखिएगा। एक्चुअली इसलिए सभी लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है कि सभी लोगों के पास बैंक अकाउंट आपका होगा ही होगा, Saving Account. तो Saving Account से रिलेटेड बहुत इम्पोर्टेंट ये नोटिफिकेशन है जो 31 मार्च 2023 को नोटिफाइड किया गया है। और ये आपको क्या कहता है ध्यान से समझिएगा। ये आपको सेविंग प्रमोशन एक्ट 1873 का जो अमेंडमेंट हुआ है उससे रिलेटेड है। अब ये अमेंडमेंट 2023 का है, वो क्या है ये समझिए। ये कहता है किस पर्पस से है, इंपॉर्टेंट बात इसका देखिए, ये है कि अगर आपने अपना Saving Account ओपन किया है या करने वाले, यानी कि या तो आपके बैंक में Saving Account ओपन है या ओपन करने जाते हैं, तो आपके पास आधार कार्ड होना जरूरी है। Where the Aadhaar number has not been assigned to an individual, he shall furnish proof of application of enrollment of Aadhaar at the time of opening an account, and the account holder shall furnish the Aadhaar number to the accounts office within a period of 6 months. कहते हैं देखिए, अगर आप अपना अकाउंट ओपन करने जा रहे हैं तो, या अगर आपका अकाउंट ओपन हो चुका है तो, दोनों केस में है कि आपको 6 महीने के अंदर बैंक को या पोस्ट ऑफिस को अपना आधार नंबर देना पड़ेगा, ठीक। और अगर आधार नंबर नहीं है तो आपको उसका एनरोलमेंट नंबर जो होता है, जिससे रजिस्ट्रेशन जब आप करवाते हैं आधार कार्ड के लिए, वो जो रिसिप्ट देता है वो नंबर आपको बैंक में देना है। कब तक देना है? 6 महीने के अंदर, यानी कि अप्रैल से, फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टी सितंबर 2023 तक अगर आप नहीं करते तो आपका अकाउंट बंद हो जाएगा। ये यही कह रहा है दोनों पैरा में। ए में कहता है जो ओपन करने जा रहे हैं, और बी में कह रहा है कि जिनका ऑलरेडी अकाउंट ओपन है और वो सबमिट नहीं किए हैं तो अपना आधार सबमिट कर दीजिए, और अगर आधार सबमिट नहीं किए, आधार कार्ड नहीं है, तो वही एनरोलमेंट नंबर दे दीजिए, और जब आधार कार्ड आए तो आप वहां पे जाके आधार कार्ड सबमिट करिए। और ये टाइम पीरियड दिया गया है छः मंथ, छः मंथ का मतलब हो गया सितंबर तक के लिए। इसी में एक अगला पैरा और आता है जो pan कार्ड के लिए कहता है, कहता है कि या तो pan नंबर या फॉर्म 16, ये दो में से कोई चीज आपको सबमिट करना है। कैसे? Who has not submitted the PAN at the time of opening an account shall submit the same to the accounts office within a period of 2 months. Aadhaar card आपके लिए दे रहा था टाइम 6 महीना का, लेकिन पेन के लिए आपको दे रहा है दो महीने, यानी मई तक, इकतीस मई तक। From the date of happening of any of the following events, ये तीन कारण बता रहा है। इन तीन में से जो भी लिमिट आप पार कर जाते हैं, ये तीन कारण में से कोई कारण आप फुलफिल कर देते हैं, उसमें जो पहले होगा उस केस में आपको पेन जरूरी हो जाएगा। अगर नहीं दीजिएगा तो आपका जो अकाउंट है या तो वो इनऑपरेट कर दिया जाएगा, इनएक्टिव कर दिया जाएगा या फ्रीज कर दिया जाएगा। सारा चीज इसमें बताया, मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। अगर आपका किसी भी पॉइंट पे आपका अकाउंट का बैलेंस पचास हजार रुपया से पार कर जाता है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, या aggregate of all credits, account में जितना जमा होता है पैसा, अगर फाइनेंशियल ईयर आपका एक लाख रुपया से ज्यादा हो जाता है, या aggregate to all withdrawal and transfer in a month from the account exceeds ten thousand rupee, या दस हजार रुपया से ज्यादा का आपने विड्रॉ या ट्रांसफर एक महीना में कर लिया तो आपको पेन देना पड़ जाएगा, पेन या फॉर्म सिक्सटीन। तो ये फॉर्म सिक्सटी साठ, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, नहीं तो आपका अकाउंट मुश्किल हो जाएगा। अब क्या कहता है कि अगर नहीं कर पाते हैं तो क्या होगा, ये समझिए। In the failure of the depositor to submit the PAN within the specified period of two months, his account shall cease to be operational till the time he submits the PAN to the accounts office. जब तक आप पेन अगर इस दो महीने के अंदर आप नहीं करिएगा तो आपके अकाउंट को सीज कर दिया जाएगा और वो तब तक सीज रहेगा जब तक आप पेन उसको जमा नहीं करते। ठीक, अगर कोई भी और डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ी बैंक को, अगर कुछ और भी मांगना पड़ेगा आपके अकाउंट के हिसाब से, तो वो आपसे मांग सकता है और ये आपको देना पड़ेगा। तो ये इम्पोर्टेंट है और ये ना सब जगह ऑर्डर जा चुका है। ये देखिए ऊपर आप देखिएगा डिपार्टमेंटल ये ऑर्डर इशू हो चुका है तीन अप्रैल को। तीन अप्रैल को सारे सर्किल हेड को, रीजन्स को दे दिया गया है। ये देखिए कहाँ कहाँ भेजा, ये पूरा रूल वही है जो अभी मैं आपको बताया। ये देखिए सारे के सारे सब जगह जा चुका है। ठीक है, तो इसके लिए आप थोड़ा सा रेडी हो जाइए और अपना आधार और पेन दे दीजिए, नहीं तो बैंक अकाउंट बंद होगा। और फिर आप बैंक के पास जा करके, जैसे बैंक अकाउंट बंद मतलब ट्रांजैक्शन नहीं होगा, तो आप बैंक के पास जाके हल्ला करिएगा तो उससे कुछ होना नहीं है। तो आधार तो मुझे लगता है सबके पास होगा ही, तो केयर करिएगा। Thank you, bye bye.